नमस्कार, आप देख रहे हैं National India News में आपके साथ ज्योति। Supreme Court ने बीते दिन मंगलवार को SC\ST उत्पीड़न से संरक्षण कानून के तहत गिरफ्तारी के प्रावधानों को हल्का करने संबंधी शीर्ष अदालत के बीस मार्च दो हज़ार अठारह के फैसले में दिए गए निर्देश को वापस ले लिया है। वहीं Supreme Court ने यह भी कहा है कि SC\ST समुदाय के सदस्य अब भी समानता और नागरिक अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहे हैं। उन्हें SEEWER CHAMBER में मरने के लिए छोड़ दिया जाता है, जो मौत के कुएं जैसा है। साथ ही JUSTICE ARUN MISHRA की अध्यक्षता वाली पीठ ने यह भी कहा कि SC\ST समुदाय के सदस्यों से झूठा या धोखेबाज की तरह बर्ताव नहीं किया जा सकता और पहले से ये नहीं मान लिया जा सकता कि वे मौद्रिक लाभ पाने के लिए या बदला लेने के लिए झूठी प्राथमिक दर्ज करवाएंगे। कोर्ट ने राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के इन आंकड़ों को सतर्क करने वाला कहा, जिनके मुताबिक दो हज़ार सोलह में SC\ST यानी कि प्रताड़ना रोकथाम कानून के तहत सैंतालीस हजार से अधिक मामले दर्ज किए गए। पीठ ने कहा कि ये नहीं कहा जा सकता कि ये कानून के प्रावधानों के दुरुपयोग के नतीजे हैं। आज़ादी के सत्तर साल बाद भी SC\ST समुदाय के सदस्य भेदभाव का सामना कर रहे हैं। वहीं Supreme Court ने ये पाया कि नागरिक अधिकारों के मामलों में SC\ST समुदाय के सदस्यों से अब भी भेदभाव किया जाता है। ये लोग अपमान और अपशब्द झेल रहे हैं। साथ ही सदियों से उन्हें सामाजिक रूप से बहिष्कृत रखा गया है। कोर्ट ने मौजूदा हालात का जिक्र करते हुए भी कहा कि SC\ST के लोग अब भी देश के विभिन्न इलाकों में समानता और नागरिक अधिकारों का इस्तेमाल करने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। आरक्षण के बावजूद भी विकास का फल SC\ST समुदाय तक नहीं पहुंचा है और बहुत हद तक वे समाज के असमान और जोखिमग्रस्त तबके बने हुए हैं। वहीं जजों की पीठ ने यह भी कहा कि मूलभूत मानव गरिमा का ये अर्थ है कि सभी लोगों से सभी मायने में समान मनुष्य के रूप में व्यवहार किया जाए और किसी के साथ अछूत और शोषण की वस्तु जैसा व्यवहार नहीं किया जाए। देश को वास्तविक लक्ष्य प्राप्त करना अभी बाकी है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देखते रहिए National India News. शुक्रिया।
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।